My Precious Friend मेरे बहुमूले दोस्तो आज की प्रतिग्या का वचन यशाध्या 28 वचन 29 से लिया गया है वचन कहता है ये भी सेनाओं के यहवा की ओर से न्यूक्ट हुआ है वो अद्भुत यूक्ती करने वाला और महाबुधिमान है हाँ हर एक उत्तम वर्दान तो जोती के पिता की और से आता है आपको ये जानना होगा कि परमेश्वन ने आपके जीवन के लिए सब कुछ स्वर्ग में तयार करके रखा है जब आपको ये उत्पादन खरीदते हैं जब आपको ये साबुन खरीदते हैं तो उसको पर लिखा होता है कि भारत में निर्मित उसी तरह से हर एक वर्दान परमेश्वर इसे आपके जीवन के लिए कुछ उत्तम वर्दान के रूप में तयार करते हैं और वो उसका उत्पादन स्वर्ग में करते हैं परमेश्वर की संतान यानि जो आप है आपके इस संसार में जो कुछ भी जरूरत है वो उसका आपके लिए स्वर्ग पिता परमेश्वर ने तयार करके रखा है ये तो स्वर्गी आशीश के साथ में आते हैं और इसलिए ये केवल वर्दान नहीं है लेकिन ये तो उत्तम वर्दान है जो आपके पिता के और से आता है सबसे पहले आप खुद उत्तम वर्दान है जो स्वें परमेश्वर ने इस संसार के लिए बनाया है शायद आप ये कहें कि मैं तो बेकार हूँ मैं कमजोर हूँ मैं बीमार हूँ मुझे कोई नहीं चाहता मैं एक असफल वेक्टी हूँ लेकिन आपको ये जानना होगा भजन सहता 149 बचन 14 के अनुसार परमेश्वर ने आपको बहुत ही भयानक रीती से और अध्भुत रीती से बनाया है हाँ उसकी योजना तो बहुत ही अध्भुत है और आप वो अध्भुत योजना है कि परमेश्वर की आशिश को इस संसार में लेकर आए और उसने आपको बनाया और आपके संबंदित हर एक बात को बनाया अपने उस महान बुद्धी के द्वारा इन ही में तो बुद्धी और ग्यान के खजाने छिपे हुए उस ये दो तीन ये कहता है इसलिए जब उसने आपको बनाया उसने परमेश्वर की वो महान बुद्धी आप में रखी और इसलिए आप परमेश्वर की बुद्धी से भरी हैं और इसलिए उसकी बुद्धी आप में और आपके द्वारा काम करेगी हर एक वैक्ति जिसने में ईशु की बुद्धी को देखा वो तो उसके सामने काँ पे और उसके सामने डरने लगे उसकी बुद्धी के वचन सुनने के लिए हजारों लोग उसके पीछे आते पर मेशुर आपको ये अद्भुत बुद्धी दे रहे हैं ये महान बुद्धी आपके जीवन के लिए परमेश्वर की जो अद्भुत योजना है वो आज से पूरी हो जाए आनन मना और खुद को ये शु के हाथ में समर्पित करे परमेश्वर से कहें कि परमेश्वर इस संसार के लिए तरी जो योजना है उसका मैं भाग हूँ ताकि इस संसार में महान काम हो सके प्रभु आपने जो महान बुद्धी मुझ में रखे उसके लिए आपका धनिवाद धनिवाद प्रभु और सब कुछ बहुती सुन्दर बनाया जाएगा परमेश्वर इस आशीश के द्वार आपका आशीश दे